अब लोग पार से आई अब अब लुजा से अब लही कोर से अरश लाईब आप आया है तो आप क्या है मैं चीफ डिस्पेंसर में धूर काम-किर अपने शुपेंसर की दोर सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरे पास लेटर है कि इंचार्ज यह है उस वाक डाक्टर नहीं थे सब्सक्राइब कर सकते हैं उनको आइडिया नहीं है पता है क्या यह मैं जो यह अफजर्व कर रहा हूं न एक बाबाजी आप काबले तरह में एक बाबा ओके बाबाजी आप काबले तरह में एक नहीं मेरी छोटी सी बात सुनना अगर आपको लगे न हम आपके मुखालिफ हैं तो फिर मुझे यही रोक देना जो यह मैं थोड़ी सी ओवाजे सुन रहा हूं न कि बाबाजी मेरी सुन नहीं बज़ूर्गे आप होग पते हैं हम लोग यह चाह रहे हैं कि यह जो पार्मेडिक्स हैं इनकी जौप डिस्क्रिप्षैन इस्प्लेए होक्षास जब सर्वेश रूल्स के अंदर जब कोई सेठ्र क्रेंट होती है तो हमेशा जर्विस्क्रिप्ष्टिण उसके साथ होती है मैं पजाब पूरी बताए आप 1983 में आप के पास डॉक्टर नहीं थे तो आप हैड थे उस वकद आप अंडर सुपर्वीन ऑफ डॉक्टर नहीं थे आप क्या चाते हैं 2010 में फिर लेटर सेक्टी ने जारी किया कि डाक्टर की अदब मौझूदगी में डिस्पेंसर क्वालिफाइड जो है वह इंचार लोगा एक मड़ेसर यह बाद करने देए अच्छा वह लेटर मेरे पास मौझूद है वह लेटर भी मेरे पास मौझूद है तीसरी बात जी आल कर रहे हैं, कर रहे हैं, डिस्पेंसर काम कर रहे हैं, ठीक है जी, और वो अपने काम में माहर हैं और काम कर रहे हैं, जो उनका ड्यूटीज है वो कर रहे हैं, रहा जाव डिस्क्रेप्शन, डिस्पेंसर के जाव डिस्क्रेप्शन में 1947 से 2010 तक ये बात शामिल है, कि डिस्पे संसार फास्टेड दे सकता है जो बता रहा हुँ ना उसने का है कि जो भी हेल्थ केर कमिशन का रिजिस्टर नहीं होगा वो क्वैक होगा ठीक होगा ठीक होगा ठीक है अब अगर ऐसा करेंगे तो आप क्वैक है हाँ ओके आपका पॉइंट आगया बस थेंक्यू आजी जनाव आपने प्रॉब्लम्स बताई हैं बाबाजी आप बाद में ना कहिए का मुझे मोका ने दिया यह आपने बताई है प्रॉब्लम्स प्रॉब्लम्स एक मड़ी है हकाई की बता दिये चाहते क्या है अब है कि जैसे हमारी डिमांड यह है ऐसे सथकारी ऑस्पिटल में डाक्टर हमारे बगार आगे नहीं चल सकता प्राइविट सेक्टर में भी डाक्टर हमारे जो पैरामेडिकर स्टाफ है लाइड के जो सीनियर दोसत हैं उनको साथ आप जो कलिनिक पे ना रखे जो डिप्लोमा उल्डर है उनको क्लिनिक पे रखे और ताके वह अपना चूला भी घर का जलाइए और आपके साथ वो चाम भी करें उसका रिजार्ट भी अच्छा होगा उसका रिजाट उसकी क्वालिटी बेतर होगी आंसर ले लेंगे एक सफवाल उनका वोई भी टीमवर्क हम पर भरोसा रखते हैं हम ये चाहते हैं लिमिटेंशन में रहकर काम किया जाये हमारी हमारी जो चाहत है जो आप पूछ आपको टॉप ओफ दी मोस्ट फाहद भाई मैं एक नुक्ते की तरफ आपकी तवज्जो दिलाओं एस वक्त आप जुडिशल आप ओजाएं जितनी भी जुडिशल डइस पेन सिरीज dalam उन्में ऐ्मो की पोस्ट ही नहीं है सेंक्षन ही नहीं है पोस्ट, किसी जी आर्डी में सेंक्षन नहीं है, किसी आर्सीडी में पोस्ट सेंक्षन नहीं है, टेवटा में सेंक्षन नहीं है, रेलवे में सेंक्षन नहीं है, वन वन टूटू में सेंक्षन नहीं है, मैं ये बात मैं अपने पास से हवा में नहीं कर सब्सक्राइब सब्सक्राइब मैं इसर सुन रहा है था झाना मेरी बात सुने आप है होगी होगी आजी अच्छा इनकी आपने जो क्वेस्टन किया सारों को समझ आया था ने इनका आपको हंड्रेट परसंट हमेशोर करते हैं इजी आफिस लिख के क्या दिया है मैं आपको बताता हूं जो लिख के दिया है इनका सवाल सबने सुना था ना आप और हम एकी वर्क प्लेस हमारी सेम है मैं इनकी सो फिस्द एगरी करता हूं मैं क्या हम वाइडिये क्या हम डॉक्टर हम चाहते हैं कि यही जो ट्रेंड हमारे साथ का जो मौर्निंग में स्टाफ काम करें वही किदर करें आपके साथ प्राइवेट में करें एक मिनट एक मिनट ऐसे ही है यही आपकी डिमांड है यही एक मिनट सर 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 मौलाना एक मिनट सुबर्द कर जाएं इनकी यह डिमांड है यह डिमांड है मैं आपके सामने बावास बुलंद कहा रहा हूं एग्री एग्री एक सवाल एक सवाल आज मुझे अपनी डिमांड देश की है अपनी डिमांड देखाव रिटन दो रिटन देखाए जिए रिटन क्या लिके दिया सर जी जी मैं रिटन कोले पॉइंट कि पर के सुना दें कपी देता हूं तो कपीने मेरी गुजारिश T this day आ एदनी देर पड़े मेरा पॉइन्ट ले ले आपसे मुतल्का है आप बी अताय्यत के खिलाए हम भी अतायित खिलाए है अभी वन सीटिजन जो के पाकिस्तान का बासी है ना वो चाहता ये है k stationary भी को एक से इलाज नहां करा फिक है हम यह काते हैं मेरी बात तो सुने मिरी बात तो सुने सब्सक्राइब करें जब हो सकता है तो क्वालिफाइड बंदे से क्राओं यह क्यूरी हम लगा सकते हैं किसी भी चीज पर जैसे आपने बात पॉइंट मैं एक बात कहना चाहरा हूं हम आपकी मदद करते हैं अतायत के सब्सक्राइब कर दो करता है वो से वो जो जो बी जौब करता है वो इस टेकोल्डर है वो स्टेकोल्डर है मैं आपनजान मैं आई जा प्आएट के खिलाब मेरी बात सुने मेरी बात सुने मैं जो बात कहना चाहरु हम वो यह है कि मुझे सर एक बात और बटार था आप बाढ सुनें शवाल ले ले सर सवाल ले ले सर सुन ले सर डोक्टिर साब आखरी से वाल जी आखरी सवाल ड़क्टर यूनोड साब मुझे आप से यह पूछना है कि एक बंदा है उसको हार oikeग होने वाला है ठीक ओ, लेकिन सिंटम किसी और बैमारी की है चोटी मोटी प्रॉप्र जो मैंने पहले बोला ना पंजाब मेडिकल फेकलिटी से यह जो फस्ट एड फस्ट इड इनको किसी ने गुम्रा की है इनको इनके डिपलोमा पर लिखते हैं कि नाट अलॉड फार प्रेक्रिस मैंने आपको यही कहा है लिखते हैंगे नहीं लिखते हैं यह रिवियू हो के इनकी लिमिट्स जिस वक्त बन गई न तो यह बिलकुल इनके प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगे अब बाइचान मौलाना सब एक मिट देते मैं और एक से बात उनका में उल्टा कान पकड़ा है कान उल्टा कैसे पकड़ा है यह पहले चले के सप्रीम कोड अब आये सटकों पर और वहां से अब ठपा लगवा के आए यह आपका पॉइंट अब यूव है यह हमारा पॉइंट जो आपके जो चोटे-चोटे बचचे दॉंट डॉक्टर यह क्या होता है ओर ना सब्सक्रिप्च्र टुम्हारा है इस रिंस्रीटटर हम रहा है जो आपके प्रोब्लम से लिमिट्स में हाथ लिमिट्से उपर हम नहीं जाना चाहते हैं मैंसीस स्वाल सिपाल पूछू प्रोग्रम रखते हैं यहां आपने बड़ी डिसकेशन सुनी है और डिसकेशन के मताब सबसे बड़ा मुतालबा यह भी मुतालबा है अपने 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 दारा इक्तियार में काम करने की इजास्त जरूर होनी चाहिए और सक्रीन पर आप देख रहे हैं जो सप्रीम कोट आफ पाकिसान की जानिब से बड़े वाज़े अखकामात भी दिये गए एन आहकामात के बाद, क्या हकोमत के पास कोई आसी policy मौझूद है, कि वो इनको facilitate कर सके paramedics की गुफटकू, हमारे viewers जो है हनुने सुनी जो demands उन्होंने DG Cos दी हैं, वो demands की copy आपको बता रही हैं और उसके जो अहम तरीन नकात हैं, वो 6 हैं एक तो है के establishment and registration of paramedics in allied health profession council Punjab ये एक ये है दूसरा, registration of qualified paramedics in primary primary health care commission act 2010 तीसरा, सबसे आहम delete the paragraph not allowed private practice from the paramedics certificate and exempted from QAQRI यनि all paramedics in registration पंजाब medical faculty लहौर ये इनका तीसरा मतालबा है और permission to private limited practice of allopathic medicine and first aid dressing ये आहम तरीन मतालबात है जिन में service structure और बाकी चीज़े भी शामिल है डॉक्टर सुल्मान काजमी YDA के सदर हमार साथ मोजूद है डॉक्टर साब मैं आप से जाना चारूँ ये चाहते हैं कि इन इजादत मिल जाए क्लिनिक खोलने की वो इनको कतन नहीं जी जा सकती क्योंकि ये अजल से इसी तरह कर रहे थे पिछले 50 साल से ये लोग क्लिनिक्स चला रहे थे लोगों की जानों से खेल रहे थे स्टीरोइड लगा रहे थे गुर्दे फेल हो रहे थे लोगों के हैपटाइटस C फैल रहा था किसी ने कोई नोटिस नी जा था सुप्रीम कोर्ट में ये मामलात अपरेल 2018 में टेक अप हुए इनके खिलाफ और्डर्स पास हो गए ये अपील में नहीं गए अब ये सड़कों पे क्या लेने आगे हैं अपिक्स कोर्ट के ओर्डर के खिलाफ जो फैसले इनके खिलाफ हो चुके हैं उनको अदालते ही अंडू कर सकती है गवर्मन का प्रॉगर्टिव नहीं है तो आज के ज़र ये गवर्मन को मजबूर करना चाते हैं इनका ख्याल है कैसे हो सकता है मगर जो इनके बाकी सारे मतालबा जाइज है इनको सर्फिस ट्रेक्चर मिलना चाहिए इनकी तनखाएं बेतर होनी चाहिए मगर जहां ये प्रैक्टिस की डिमांड करें वो इलीगल है ये काम करें डॉक्टरों की नीचे तो वो भी कहेगा कि मैं नी करबा सकता लागों के लागों पिरामेडिक्स को आप इंडिपेंडेंट प्रैक्टिस की इजाज़त दें तो ये तैकन करेंगा है कि क्या जो दे रहे हैं वो फस्ट रेट है फस्ट रेट की डेफिनीशन वो क्या करेंगे झाल झाल